The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे HCS Mains exam 2022 Indian history optional paper पर। ये आज ही संपन्न हुआ 13 अगस्त 2023 को और वैकल्पिक विषय के प्रश्न पत्रों के साथ ही मुख्य परीक्षा संपन्न हो चुकी है। एच सी एस 2023 का नोटिफिकेशन दिसंबर के अंत तक आने की संभावना है। तो चलिए देखते हैं कैसा था ये प्रश्न पत्र। 200 अंकों का ये प्रश्न पत्र है, दो खंडों में विभाजित है, खंड ए और बी, ठीक है। सेक्शन ए और सेक्शन बी है, प्रत्येक खंड में चार क्वेश्चन है। इस तरह से कुल आठ प्रश्न आपको करना है। 200 अंक का ये प्रश्न पत्र है। जीएस और ऑप्शनल दो दो सौ अंकों के होते हैं और वहीं लैंग्वेज के पेपर यानी कि इंग्लिश इंक्लूडिंग इंग्लिश एसे और हिंदी इंक्लूडिंग हिंदी एसे सौ सौ अंकों के होते हैं। इस तरह से 600 का रिटन एग्जाम होता है और 75 मार्क्स इंटरव्यू के निर्धारित हैं। तो 675 से आपकी फाइनल कट ऑफ तय होती है। क्वेश्चन नंबर वन है सेक्शन ए से, write answer of the following questions in about 150 words each. 150 शब्दों में आपको लिखना है। पहला है सिंधु घाटी की, सिंधु घाटी सभ्यता का नगरी स्वरूप, ठीक है, urban nature of Indus valley civilization. और इसके बाद बी है इसी का थेरवाद बौद्ध धर्म के आधारभूत सिद्धांत, आठ अंक निर्धारित हैं। चोलकालीन स्थानीय स्वशासन और अगला है बलबन का राजत्व सिद्धांत। इस बार लैंग्वेज के प्रश्न पत्रों के साथ साथ ही वैकल्पिक विषय के प्रश्न पत्र भी आसान पूछे गए हैं पिछली बार की तुलना में। आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे देखते हैं, फर्स्ट का ई है मराठों का केंद्रीय प्रशासन, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मराठास। और अब क्वेश्चन सेकंड शुरू होता है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। सेकंड का क्वेश्चन नंबर सेकंड है, मौर्य साम्राज्य प्राचीन भारत का वृद्धोत्तम राज्य था और उसे संचालित करने हेतु एक विस्तृत प्रशासन की आवश्यकता थी। मौर्यों के अधीन प्रशासनिक ढांचे की विवेचना करनी है, पंद्रह अंक निर्धारित हैं। अगला प्रश्न भी मौर्य प्रशासन पर ही है। मौर्य प्रशासन की सर्वाधिक प्रबल विशेषता एक केंद्रित एवं एकात्मक राज्य की स्थापना थी, इसका विश्लेषण करना है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अशोक के अधीन केंद्रित मौर्य राजतंत्र का स्वरूप पितृव्रत और कल्याणकारी हो गया था, इस कथन की व्याख्या करनी है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड जो कि सल्तनत काल से है। पहला प्रश्न है यहाँ पर थर्ड ए का, कुतुबुद्दीन ऐबक एवं इल्तुतमिश के अधीन आर्थिक एवं कृषिकीय मापन की मूल विशेषताओं का वर्णन करना है, पंद्रह अंक। और अलाउद्दीन खिलजी की कृषिकीय सुधार एवं बाजार नियंत्रण नीति का परीक्षण करना है, पंद्रह अंक इसके लिए भी हैं।
मोहम्मद बिन तुगलक एवं फिरोज शाह तुगलक की आर्थिक एवं कृषिकीय नीति की व्याख्या करनी है, दस अंक। ठीक है, सभी प्रश्न आसान ही पूछे गए हैं, यहाँ पे कंपेयर भी करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर मुगल काल से शुरू होता है। मुगल कालीन भारत में मनसब व्यवस्था की उत्पत्ति की व्याख्या करनी है। ठीक है, और अगला है जात एवं सवार को परिभाषित कीजिए। मनसबदारी व्यवस्था में गठित होने वाले विविध चरण एवं परिवर्तनों को परिभाषित करना है। इसके बाद अगला है, क्या मनसबदारी व्यवस्था में हरास में जागीर एवं इजारा व्यवस्था की हस्तांतरण नीति उदारवादी थी, सॉरी उत्तरदायी थी, व्याख्या करनी है। ठीक है, what was the transfer of the jagir and ijara system responsible for weakening the mansabdari system. ठीक है, इसके बाद सेक्शन बी शुरू होता है, यहाँ पर भी चार प्रश्न हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव प्रत्येक को 150 शब्दों में लिखना है। पहला है रैयतवाड़ी व्यवस्था, आठ अंक निर्धारित हैं इसके लिए। ठीक है, दूसरा है 1919 का भारत शासन अधिनियम और तीसरा है स्वतंत्र भारत में भूमि सुधार, land reform in independent India, और अगला है अंग्रेजी औद्योगिक क्रांति के सामाजिक प्रभाव, social impact of the English industrial revolution, Soviet संघ का पतन, कोलैप्स ऑफ सोवियत यूनियन। ठीक है, ये शॉर्ट नोट्स हैं आठ आठ अंकों के। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला है, उग्रवाद से क्या अभिप्राय है, what is meant by extremist. ठीक है, पंद्रह अंक इसके लिए निर्धारित हैं। इसके बाद अगला है, बीसवीं सदी के आरंभ में इसके उदय के क्या कारण थे। ठीक है, और सी है, बंगाल के स्वदेशी आंदोलन में यह कैसे रूपांतरित हो गया, इसकी विवेचना करनी है। ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट की बात यहाँ पे हो रही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक राष्ट्रीय नेता के रूप में सुभाष चंद्र बोस का उदय कैसे हुआ, महात्मा गांधी से उनका किन मुद्दों पर मतभेद था। आसान है। ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उनके योगदान का मूल्यांकन करना है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, क्या द्वितीय विश्व युद्ध को संपूर्ण युद्ध कहा जा सकता है? Can the second world war be termed as total war. C है, इसी का बी है, इसके आरंभ होने के कारण क्या थे, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध क्यों शुरू हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध के परिणामों का वर्णन करना है। ठीक है।